रखी हैं। अगर आपने पहले के लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो मैं आपको रेकमेंड करूँगी आप पहले जाकर प्लीज़ उन्हें चेक कर दीजिए, क्योंकि वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगे, आपको सिस्टमेटिकली समझने में मदद मिलेगी और कहीं भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा। और अभी हम एनिमल किंगडम स्टार्ट कर चुके हैं, उसमें भी हमने काफ़ी सारे बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन हो गया या फाइलम्स, पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। अभी हम पहुँचे हैं फाइलम Platyhelminthes पे, उसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हमें डिस्कस करने रह चुके हैं, तो हम वो चीज़ आज डिस्कस करेंगे अच्छे से, और अगर हो पाया तो aschelminthes भी हम टच करेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। हमने Platyhelminthes के बारे में बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी देख ली हैं, किस तरीके से थिक क्यूटिकल होता है, राइट, एपिडर्मिस होता है, सिंसिटिकल एपिडर्मिस होता है, सिंसाइशियल एपिडर्मिस होता है, है ना। सिंसाइशियल यानी ऐसे सेल्स होते हैं उस एपिडर्मिस में जिसमें बहुत सारे न्यूक्लियस आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ हम ऑलरेडी देख चुके हैं, और उसमें भी हमने देखा था कि डाइजेशन करने की ज़रूरत नहीं है कुछ एक ऑर्गेनिजम्स को। हमारे जो Platyhelminthes के मेंबर्स थे ये सारे के सारे एंडोपैरासाइट्स थे, है ना। और एंडोपैरासाइट्स होने की वजह से ये जब स्मॉल इंटेस्टाइन में होते तो ऑलरेडी पचा पचाया खाना मिल रहा है, तो इनको डाइजेस्टिव सिस्टम की ज़रूरत नहीं है, है ना। पर कुछ एक में डाइजेस्टिव सिस्टम है, yes, blind sac body plan है इनका, एक ही ओपनिंग है माउथ और एनस। बट कुछ हमारे एग्जाम्पल थे जैसे टीनिया हो गया, ठीक है, वो हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में रहता है, उसको डाइजेस्टिव सिस्टम की ज़रूरत नहीं है, तो उसमें अब्जॉर्प्शन होता है डायरेक्ट, है ना, बॉडी सब सरफेस से वो अब्जॉर्ब कर लेगा खाना पचा हुआ ऑलरेडी जो उसको मिल रहा है। इसके अलावा जो बाकी होते हैं उनमें एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन मिलने देखने को मिलती है, क्योंकि इसके कुछ मेंबर्स जो हैं वो डाइजेशन करते हैं, ठीक है। तो वो कौन सी डाइजेशन करते हैं Platyhelminthes? एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन, ये चीज़ आपको याद रखनी है। चलिए तो अब हम बढ़ते हैं आगे कि इसमें मैंने कहा था एंट्री हो जाती है एक नए कैरेक्टर्स की, नए चीज़ों की, जो है हुकर्स, ठीक है, जो इसमें हुक्स होते हैं, हुक्स होते हैं, क्लॉज होते हैं जिनको हम सकर्स बोलते हैं, ठीक है। हुक्स एंड सकर्स की इसमें एंट्री हो जाती है। अब मैंने कहा था आपको कि Platyhelminthes are endoparasites, ठीक है। जो सकर्स हैं, हुक्स हैं, इनका काम क्या होता है? इनका काम होता है एनकोरेज, है ना, एडहीजन, ठीक है। तो ये क्या करेंगे, जो भी आपका होस्ट है, इनका होस्ट है Platyhelminthes के मेंबर्स का, तो इनको एलिमेंट्री कैनाल में ये पड़े हुए हैं खुले, मैंने कहा टीनिया का एग्जाम्पल दिया, हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन में पड़ा हुआ है, तो इतना एक्सक्रीशन होता है, खाना आता रहता है, एक्सक्रीशन होता है, डाइजेस्टिव एंजाइम्स आते हैं, तो ये उसके साथ साथ वॉश आउट क्यों नहीं हो जाता? नहीं होता क्योंकि ये इससे जुड़ा रहता है। तो होस्ट के ऊपर अटैच करने के लिए, अटैच रहने के लिए, जुड़े रहने के लिए इनको ये काम करते हैं, हुक्स एंड सकर्स आकर इसका काम करेंगे। तो इनको हम एडहीसिव ऑर्गन्स का नाम दे देते हैं। ये कैसे हैं? एडहीसिव ऑर्गन्स हैं, ठीक है। ऐसे ऑर्गन्स जो मदद करेंगे इनको सकर्स और हुक्स जो है मदद करेंगे इनको एडहीजन के लिए, ठीक है, help in attachment to the host body, है ना, क्योंकि ये पैरासाइट्स हैं, इनको अंदर रहना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और ये सिर्फ किस में मिलेंगे, जो भी पैरासिटिक होंगे इनके मेंबर्स उनमें ही मिलेंगे, only found in parasitic members, only found in parasitic members, ठीक है, क्लियर हो गया, है ना। तो आपने ध्यान रखना है, ये यहाँ पे एक नए ऑर्गन्स, एडहेसिव ऑर्गन्स यहाँ पर अटैच हो चुके हैं, ठीक है। और इसमें एक नाम आता है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनर उसको उठा लेता है, वो है आपके फ्लेम सेल्स, ठीक है। फ्लेम सेल्स के ऊपर आपने बहुत बार क्वेश्चन सुना होगा, या आपको प्रोटोनेफ्रीडिया याद होगा, है ना। फ्लेम सेल्स पूछ लेता है, इन्हीं को हम प्रोटोनेफ्रीडिया भी कहते हैं। तो आपको प्रोटोनेफ्रीडिया से तो या, याद ही होना चाहिए, मतलब थोड़ा आइडिया लगना चाहिए क्या होगा। नेफ्रॉन किसके लिए काम आता है, एक्सक्रीशन में। तो यहाँ पर भी ऑस्मो रेगुलेशन एंड एक्सक्रीशन को मेंटेन करने के लिए हमारे फ्लेम सेल्स होते हैं, ठीक है। ऑस्मो रेगुलेशन एंड एक्सक्रीशन के लिए, ऑस्मो रेगुलेशन एंड एक्सक्रीशन में कौन मदद करेगा, फ्लेम सेल्स मदद करेंगे, जिनको हम कहते हैं प्रोटोनेफ्रीडिया, ठीक है। I hope यहाँ तक आपको क्लियर है, है ना। कुछ भी नहीं है, बहुत सिंपल लैंग्वेज में हम बात कर रहे हैं, आपको बस साथ साथ नोट्स बनाए दे, बनाते जाना है और ध्यान से सुनना है, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे नर्वस सिस्टम की। देखो, इससे पहले हमने नर्वस सिस्टम की बात नहीं की क्योंकि था ही नहीं, है ना। तो नर्वस सिस्टम की बिगिनिंग यानी ब्रेन की बिगिनिंग कहाँ होती है, हमारे Platyhelminthes में। हम Platyhelminthes कर रहे हैं, फ्लैट वॉर्म्स कर रहे हैं। तो इससे पहले जो सिलेंट्रेट्स थे, सिलेंट्रेट्स में कुछ हद तक हमें न्यूरॉन्स देखने को मिले, बट ब्रेन देखने को नहीं मिला। तो नर्वस सिस्टम यानी कि जो फर्स्ट टाइम ब्रेन और हेड की फॉर्मेशन है वो हमें कहाँ देखने को मिली, यहाँ पर। First, first time brain and head formation, है ना, कहाँ मिलेगी देखने को आपको, Platyhelminthes में, ठीक है। ये चीज़ याद रखना, पहली बार जो है Platyhelminthes में ही ब्रेन और हेड फॉर्मेशन स्टार्ट हुई। और इनका जो नर्वस सिस्टम है बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये कैसा होता है, किस कैसी शेप का होगा, लैडर लाइक, सीढ़ी की तरह होगा, ठीक है, लैडर लाइक, सीढ़ी की फॉर्म में होगा। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपको, ठीक है। तो सिलेंट्रेट्स में न्यूरॉन्स थे बट ब्रेन नहीं था, है ना। अब हम बात करेंगे इनकी सेक्सुअल कंडीशन का, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का। हम ऑलरेडी वैसे बता चुके हैं आपको, है ना, बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन में हम देख चुके हैं, बट यहाँ पर भी हम फिर से डिस्कस कर लेते हैं कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होगी, कंडीशन कैसी होती है इनकी, ठीक है।
तो जब हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करते हैं तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि इसकी कंडीशन क्या है, ये मोनोशियस हैं या डायोशियस है। आप जल्दी से मुझे कमेंट में बताइए ये मोनोशियस हैं या डायोशियस हैं। हम पिछले कल कर चुके हैं ये, है ना, लास्ट क्लास में हमने कर लिया था ये। ये होते हैं मोनोशियस, जिसको हम बाइसेक्सुअल भी बोलते हैं, हर्मेफ्रोडाइट भी बोलते हैं। दो सेक्सेस एक ही ऑर्गेनिज्म के अंदर होंगे तो उनको हम कहते हैं मोनोशियस या बाइसेक्सुअल या हर्मेफ्रोडाइट, ठीक है। तो ये चीज़ होती है हमारे Platyhelminthes में। दूसरा था कि इसमें जो फर्टिलाइजेशन हो रही है, जाइगोट बनेगा, है ना, तो वो कैसे बनेगा, इंटरनली या फिर एक्सटर्नली। तो आपने लिखना है इंटरनल फर्टिलाइजेशन होती है, ठीक है, फर्टिलाइजेशन इंटरनल होगी। और तीसरी चीज़ डेवलपमेंट। अब फर्टिलाइजेशन होगी, निषेचन हो गया, अब डेवलपमेंट कैसी होगी, डायरेक्ट होगी या ऐसे मेंबर्स होंगे इसमें जिनमें आधे, कुछ में इनडायरेक्ट हो रही है कुछ में डायरेक्ट हो रही है। तो नहीं, इनमें सभी में आपको इनडायरेक्ट डेवलपमेंट देखने को मिलेगी, मतलब कि बीच में आपको लार्वल स्टेज मिलेगी ही देखने को, ठीक है। डेवलपमेंटल स्टेज के बीच में, स्टेजेस के बीच में आपको लार्वल स्टेज मिलेगी। और इसका एक बहुत ही पेक्यूलर फीचर है यहाँ पर, इसमें आपको पीछे जो दिख रहा था कि, अ, क्या कहते हैं, सीडीपिड लार्वा दिख रहा था, वैसा कुछ नहीं है, सीडीपिड लार्वा नहीं है, इसमें बहुत सारी लार्वल स्टेजेस दिख जाएंगी, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, बहुत सारी लार्वल स्टेजेस मिलेंगी, ये इसकी पेक्यूलरिटी है, है ना। पीछे हमने देखने को, देखने को हमें मिला था कि एक ही हमारे पास सीडीपिड लार्वा था, बट इसकी लाइफ साइकिल में बहुत सारी लार्वल स्टेजेस हैं, ठीक है। तो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट हो रही है बहुत सारी लार्वल स्टेजेस के साथ, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्लियर है। अब हम देखते हैं इनके एग्जाम्पल्स। तीन बहुत अच्छे एग्जाम्पल्स हैं जो एनसीईआरटी में भी आपको दे रखे हैं, हम उन्हीं पे फोकस करेंगे, ठीक है। तीन एग्जाम्पल्स हैं, बहुत ही प्यारे प्यारे एग्जाम्पल्स हैं, आपने नोट्स बनाने हैं अच्छे से। तो एक निमोनिक है उनको याद रखने का भी, वैसे तो याद होना हो जाने चाहिए, तीन के लिए तो हमें कोई निमोनिक की ज़रूरत नहीं होती, बट फिर भी अपनी उसूलियत के लिए, आपकी उसूलियत के लिए एक निमोनिक है, तीनों की प्लानिंग फेल। इससे हमें तीन याद रहेंगे, एक तो ये होगा, दूसरा ये, तीसरा ये, ठीक है। कैसे याद रहेंगे, देखो टी से मैंने पहले ही आपको ये नाम ऑलरेडी बहुत बार ले लिया है यहाँ पे इस क्लास में, टीनिया है ना, ठीक है। और प्लानिंग से हमारा आ जाएगा प्लेनेरिया, हो रहा है ना, प्लानिंग से हमारा क्या आ गया, प्लेनेरिया, ठीक है। और लास्टली फेल से हमारा आ जाएगा फैसियोला, ठीक है, फैसियोला ओ है ये, ना। चलिए ठीक है, तो अब हम थोड़ा सा इनके कॉमन नेम्स की बात करते हैं, ठीक है। टीनिया को हम डायरेक्ट, क्योंकि Platyhelminthes जो है वो फ्लैट वॉर्म्स होते हैं, है ना, तो आ, फ्लैट क्या होती है, टेप भी फ्लैट ही होती है, तो इनको हम टेप वॉर्म्स बोल देते हैं, ठीक है। टी से टीनिया हो गया, टी से टेप वॉर्म्स हो गए, ठीक है, तो ये टेप वॉर्म होता है। और हमारा जो फैसियोला है, फेल से फैसियोला बना, देखो फैसियोला हिपैटिका का लिवर फ्लूक होता है, अदरवाइज इनको हम फ्लूक बोलते हैं, ठीक है। Fasciola hepatica specially liver fluke है, बट इनको हम फैसियोला को अगर हम जनरली देखें तो फ्लूक कहा जाता है, ठीक है। फिर आते हैं हम प्लेनेरिया पे। अब देखो क्या है, टीनिया भी एक तरीके का पैरासाइट है, फैसियोला भी पैरासाइट है। जो प्लेनेरिया है ये है आपका फ्री लिविंग, ठीक है, ये पैरासाइट नहीं है, it is a free living Platyhelminthes, not a parasite, है ना। पैरासाइट नहीं है ये, किसी को भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा, ठीक है। अब क्योंकि ये नुकसान नहीं पहुंचाता है तो इसका मतलब इसका अपना डाइजेस्टिव सिस्टम होगा, ये पैरासाइट है ही नहीं, इसको तो अपना डाइजेस्टिव सिस्टम चाहिए, ठीक है। और एक बहुत अच्छी बात है इसके बारे में, इसमें बहुत ही ज़्यादा हाई रीजनरेशन पावर देखी गई है, बहुत ही ज़्यादा हाई रीजनरेशन पावर देखी गई है। इसके जितने मर्जी हिस्से कर लो, ये हर हिस्से से एक नया ऑर्गेनिज्म बनाने के काबिल है, ठीक है, इसमें काबिलियत है हर हिस्से से एक नया ऑर्गेनिज्म बनाए, तो बहुत ही ज़्यादा हाई रीजनरेशन पावर है इसमें। आपको याद रहेंगे I hope इस एक्रोनिम के थ्रू, इस निमोनिक के थ्रू तो ईजिली आपको तीनों के तीनों एग्जाम्पल्स याद रहेंगे। कॉमन नेम्स याद रखने हैं क्योंकि कॉमन नेम्स से ही एग्जामिनर पूछ लेता है, क्योंकि हम वो भूल जाते हैं कॉमन नेम्स पढ़ना, है ना, तो आपने याद रखना है। टीनिया को हम कहते हैं टेपवर्म्स, और हमारे पास जो प्लेनेरिया है वो है फ्री लिविंग। मैंने कहा था एक्सक्लूसिवली जो है काफ़ी हद तक मेंबर्स जो हैं वो इसके, अ, Platyhelminthes के एंडोपैरासाइट्स होते हैं, बट हमारे पास एक्सेप्शन है यहाँ पे प्लेनेरिया जो फ्री लिविंग था, है ना। और फैसियोला भी हमारा पैरासाइट है जिसको हम कहते हैं फ्लूक। तो यहाँ पर हमारा Platyhelminthes खत्म हो जाता है। अब हम नेक्स्ट फाइलम पे एंटर करते हैं। Platyhelminthes के बाद आता है हमारा aschelminthes. Aschelminthes, ठीक है, <coughs> एक्सक्यूज मी, जिनको हम निमेटोडा भी कहते हैं। मैं बार बार रिपीट कर चुकी हूँ लास्ट के क्लासेस में, आपने कंफ्यूज नहीं होना है। निमेटोडा का मतलब है aschelminthes ही, ठीक है। ये हमारा फिफ्थ फाइलम है, aschelminthes और निमेटोडा। अब जल्दी से बात कर लेते हैं इनमें कौन सा बॉडी लेवल ऑर्गेनाइजेशन है। हमें पता है ऑर्गन सिस्टम में पहुंच गए हम, बिल्कुल लास्ट वाला जो बॉडी लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है उस पर पहुंच गए हम। सिमेट्री की बात करें तो इसमें हम बायलेटरल में पहुंच चुके हैं, ठीक है, तो बायलेटरल में पहुंच चुके हैं। उसके बाद सिमेट्री के बाद हम जब बात करते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम की, तो अभी भी aschelminthes वो लास्ट फाइलम है जहाँ पे एब्सेंट होता है हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम, है ही नहीं, ठीक है, absent circulatory system is absent, कोई भी सर्कुलेटरी सिस्टम इसको इसमें आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। अब डिप्लोब्लास्टिक ट्रिप्लोब्लास्टिक की बात करें जर्मिनल लेयर की, तो Platyhelminthes से ट्रिप्लोब्लास्टिक कैरेक्टर स्टार्ट हो जाता है। ट्रिप्लोब्लास्टिक तो है बट उसके आगे सिलोम की बात करेंगे तो कैसे सिलोम है, Platyhelminthes कैसे थे, एसिलोमेट्स, ये होते हैं स्यूडोसिलोमेट्स, ठीक है। स्यूडोसिलोमेट्स मतलब इसमें मीजोडर्मल पाउचेस देखने को मिलेंगे, ठीक है, तो स्यूडोसिलोम देखने को मिलेगा, कैविटी होगी बट मीजोडर्मली लाइंड नहीं होगी, मीजोडर्मल पाउचेस देखने को मिलेंगे हमें हमें बीच बीच में, ठीक है। और इसमें जाकर हमें मिलेगा tube within tube plan. Platyhelminthes में क्या था, ब्लाइंड सैक तक था, बट यहाँ पर है ट्यूब विद इन ट्यूब, यानी कि दो ओपनिंग्स होंगी, एक माउथ की तरह एक्ट करेगा और एक एनस की तरह करेगा, ठीक है। एक से खाना अंदर आएगा तो दूसरे से एक्सक्रीट होगा। Tube with in tube plan हमें यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। फिर इसके बाद बात करेंगे डाइजेशन की, तो इसमें कंप्लीटली एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन ही होती है। अब जो है एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन स्टार्ट हो चुकी है हमारी Platyhelminthes के बाद से सब में एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन देखने को मिलेगी। एक्स्ट्रा सेलुलर यानी सेल के बाहर किसी ट्यूब में, एलिमेंट्री कैनाल में डाइजेशन हो रही है इनकी, ठीक है। फिर एक्स्ट्रा सेलुलर के बाद अगर हम सेक्सुअल कंडीशनिंग की बात करें तो सेक्सुअल कंडीशन में हम देखते हैं कि ये है डायोशियस इन नेचर। डायोशियस का मतलब क्या था, Platyhelminthes मोनोशियस थे, ये है डायोशियस इन नेचर, जिनको हम कहते हैं यूनिसेक्सुअल, एक ही सेक्स प्रेजेंट है एक ऑर्गेनिज्म पे, ठीक है। और इसमें हमें सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म भी देखने को मिलेगी, मैं उसको भी एक्सप्लेन करूंगी आगे। सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म मतलब मेल और फीमेल में आप देखते ही पता लगा सकते हो कि ये मेल है और ये फीमेल है, ठीक है। तो वो होता है सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म। अब इसमें देखो फर्टिलाइजेशन कैसी होगी, कंडीशन पता चल गई हमें। अब फर्टिलाइजेशन कैसी होगी, इंटरनल होगी या एक्सटर्नल होगी, तो इसमें इंटरनल फर्टिलाइजेशन ही होती है, ठीक है, अंदर ही पूरा निषेचन हो जाएगा।
अब यहाँ पर एक चीज़ देखना है, Platyhelminthes में हमने इनडायरेक्ट ही देखा था फॉर्म, है ना, डेवलपमेंट का, क्योंकि अब निषेचन हो गया, जाइगोट बना, अब डेवलपमेंट होगा। तो डेवलपमेंट होने का जो तरीका है वो इनडायरेक्ट था। बहुत सारी लार्वल स्टेजेस हमारे Platyhelminthes तक आई थी, बट aschelminthes में क्या हो जाता है, इसमें हो जाता है डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट। कुछ मेंबर्स इसके डायरेक्टली इन फर्टिलाइज करते हैं, कुछ मेंबर्स इनडायरेक्टली डेवलप करते हैं और कुछ डायरेक्टली, ठीक है। मतलब किसी किसी में आपको लार्वल स्टेज देखने को मिलेगी और किसी किसी में आपको लार्वल स्टेज देखने नहीं मिलेगी, ठीक है। और वही चीज़ सेगमेंटेशन यहाँ से स्टार्ट नहीं है, सेगमेंटेशन इसके आगे एनालिडा से स्टार्ट होगा, है ना। और तीन ही फाइलम्स हैं उसमें, और साथ में इसमें हमें, अ, नोटोकॉर्ड भी नहीं दिख रही है, तो ये तो नॉन कॉर्डेट्स हैं ऑलरेडी, है ना, ठीक है। तो ये है इसके कुछ बेसिक जो क्लासिफिकेशन के कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। चलिए, और कुछ हद तक इसमें चीज़ें जो है डायग्राम जब मैं बनाऊंगी तो काफ़ी हद तक वो Platyhelminthes के साथ ही के जैसे ही है, ठीक है। बट दिक्कत ये है कि aschelminthes को, हाँ, हम इनको कॉमन नेम राउंड वॉर्म्स भी कहते हैं, आपने लिख लेना है कहीं पे, निमेटोडा भी कह सकते हैं, राउंड वॉर्म्स भी कहते हैं, ठीक है, है ना। Aschelminthes को निमेटोडा, राउंड वर्म कुछ भी कहते हैं, ठीक है। अब राउंड वर्म क्यों कहते हैं, क्योंकि ये इनकी बॉडी की जो शेप है वो सर्कुलर है नेचर में, है ना। बॉडी की जो शेप है सर्कुलर है, क्रॉस सेक्शन, ठीक है, सी एस क्रॉस सेक्शन, यानी कि जब हम यहाँ से देख रहे हैं, देखो ऐसे तो ये हमें लॉन्गिट्यूडनल में लंबे में दिख रहा है, पाइप के जैसा पतला सा दिख रहा है कुछ, है ना, स्ट्रेट, बट जब हम इनको सेंटर से काटेंगे, क्रॉस सेक्शन देखेंगे तो उसमें हमें पता चलता है ट्रांसवर्स सेक्शन जो है इसका, उसमें हमें दिखता है कि ये कैसे है, सर्कुलर है इनकी शेप, ठीक है। तो body is circular in cross section, और इसीलिए इनका नाम क्या बन गया है, that's why they are called round worms. Simple सा है। Platyhelminthes को फ्लैट वॉर्म्स क्यों कहा जाता है, क्योंकि उनका क्रॉस सेक्शन जब हम देखें तो वो फ्लैट नज़र आते हैं, पिचके हुए डोर्सो वेंट्रली फ्लैट नज़र आते हैं, ठीक है। अब देखो ये कैसे हो सकते हैं, ये फ्री लिविंग भी हो सकते हैं और ये पैरासिटिक भी हो सकते हैं, ठीक है। तो they can be free living, और फ्री लिविंग कैसे हो सकते हैं, फ्री लिविंग पानी में रहने वाले भी हो सकते हैं एंड टेरेस्ट्रियल भी हो सकते हैं, ज़मीन पे रहने वाले भी हो सकते हैं, ठीक है। अब फ्री लिविंग के साथ साथ मैंने कहा कि they can be Can also be parasitic, parasites भी हैं कुछ इनमें, ठीक है। अब जब पैरासाइट की बात की ही है हमने, तो लास्ट में जो हमने पीछे Platyhelminthes पढ़ा, they can be parasitic, पर जब हमने Platyhelminthes की बात की तो हमने कहा था एंडोपैरासाइट्स ऑफ एनिमल्स, है ना। यहाँ पर ये चेंज होता है कि they can also be parasitic दोनों के, प्लांट्स एंड एनिमल्स के लिए, ठीक है। तो ये पैरासाइट्स प्लांट्स पे भी करते हैं इन एक्ट अटैक और एनिमल्स पे भी, दोनों पे, ठीक है। इनमें कोई भेदभाव नहीं है। Platyhelminthes में थोड़ा सा भेदभाव है, वहाँ पर एनिमल्स को ही प्रेफरेंस दिया जाता है, वो एनिमल्स पर ही अटैक करते हैं। बट हमारे जो aschelminthes है वो कोई डिफ्रेंशिएशन नहीं, कोई भेदभाव में विश्वास नहीं करते, प्लांट्स और एनिमल्स और सब पे अटैक करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। Can be can also be parasitic both plants and animals, ठीक है। और इसका सबसे अच्छा जो एग्जाम्पल, सबसे फेमस है, वो आपने बहुत बार सुना होगा, एस्केरिस, है ना। एस्केरिस बहुत बार नाम सुना होगा आपने एस्केरिस का। इसी का नाम, इसको हम डायरेक्टली राउंड वर्म भी बोल देते हैं, कॉमन नेम, ठीक है। चलो अभी हम इसका डायग्रामेटिकली हम देखते हैं कि कौन सी लेयर्स होती हैं, कैसा होता है। जैसे हमने Platyhelminthes का देखा था वैसे ही हम देखेंगे। तो एस्केरिस को ही यहाँ पर एक एज एन एग्जाम्पल लेकर चलते हैं। तो बिल्कुल बाहर, क्योंकि मैंने कहा राउंड वर्म है तो ऑब्वियसली इसकी शेप कैसी होगी, राउंड होगी। I know यहाँ पर राउंड नहीं आ रही है, बट इमेजिन कर लो कि ये राउंड ही है, ठीक है। तो ये जो सबसे बाहर वाली लेयर है, मैंने कहा था aschelminthes का स्ट्रक्चर काफ़ी हद तक, लेयर्स की जब हम बात करें तो काफ़ी हद तक मैच करता है हमारे Platyhelminthes से। इसका मतलब क्या हुआ, सबसे बाहर वाली ये लेयर कौन सी होगी, थिक क्यूटिकल। थिक क्यूटिकल का मैं फिर से बता रिवाइज करवा रही हूँ, आप लिख लेंगे, मैं लिखूंगी नहीं। ये किस में मदद करेगी, ये करेगी सर्वाइव करने में मदद, है ना, क्योंकि डाइजेस्टिव जूसेस, क्योंकि ये पैरासाइट्स हैं, एलिमेंट्री कैनाल में रहेंगे हमारे होस्ट के एलिमेंट्री कैनाल में, तो वहाँ पर डाइजेस्टिव एंजाइम्स होंगे बहुत सारे, तो उनसे प्रोटेक्ट करने में कौन मदद करेगा, थिक क्यूटिकल मदद करेगा। तो यहाँ मैं सिर्फ प्रोटेक्शन लिख रही हूँ, ठीक है, क्लियर है, है ना। इसके अंदर हमारे पास, याद करो Platyhelminthes में क्या था, Platyhelminthes में इसके अंदर क्या था, एपिडर्मिस थी। वैसे ही हमारे पास यहाँ पर भी एक एपिडर्मिस है, ठीक है, जो एक्टोडर्म से बनी है।
वहाँ पर भी हमारे पास एपिडर्मिस थी और ख़ास बात वहाँ के सेल्स की क्या थी, वो सेल्स कैसे थे, वो सेल्स थे मल्टी न्यूक्लिएटेड और इसलिए हम उस एपिडर्मिस को क्या बोलते थे, सिनसाइशियल एपिडर्मिस। वैसे ही यहाँ पर भी इसको भी हम कहेंगे सिनसाइशियल एपिडर्मिस, ठीक है, क्योंकि इसके सेल्स कैसे हैं, मल्टी न्यूक्लिएटेड सेल्स हैं। लिख लो यहाँ पर मल्टी न्यूक्लिएटेड सेल्स, ठीक है। अब बिल्कुल इसके अंदर आ जाओ। आपको याद है लास्ट हमने जब किया था तो हमें ऐसे कुछ वॉल ऑफ एलिमेंट्री कैनाल दिखी थी Platyhelminthes में, बिल्कुल सिमिलर केस हमारे aschelminthes का है और बिल्कुल सेंटर में यहाँ पे जो आपको खाली जगह दिखेगी ये एलिमेंट्री कैनाल होगी और ये जो मैं बना रही हूँ रेड कलर से ये है एलिमेंट्री कैनाल की लाइनिंग, ठीक है। ये क्या है, wall of alimentary canal. Alimentary canal को मैं ए डॉट सी डॉट से लिखूंगी और ये सेंटर में हमारी है कैनाल, एलिमेंट्री कैनाल जिसमें डाइजेशन होगी, ठीक है। <clears throat> अब आप कहोगे तो मैम ये क्या है, ये यहाँ पर खाली जगह बची तो ये सिलोम है क्या? आप याद करो हमने क्या पढ़ा था कि aschelminthes कैसे होते हैं, स्यूडोसिलोमेट्स होते हैं, ठीक है। तो हाँ ये कैविटी है, बट इस कैविटी में देखो कुछ ग्रीन कलर के आपको ये नजर आ रहे हैं, ये क्या है याद करो जरा, स्यूडोसिलोमेट्स में क्या होता था, ये एक्टोडर्म से अगर बनी है, एपिडर्मिस को हम एक्टोडर्मल ओरिजिन मानते हैं और ये जो वॉल ऑफ एलिमेंट्री कैनाल है इसको हम एंडोडर्मल इन ओरिजिन मानते हैं, तो बीच में मेसोडर्म होनी चाहिए। और क्योंकि <clears throat> pseudocoelom था तो क्या था, मेसोडर्मल लाइनिंग यहाँ और यहाँ होने के बजाय पाउचेज की फॉर्म में थी, तो यानी कि ये जो पाउचेज मैंने बनाए हैं ग्रीन कलर के, ये मेसोडर्मल पाउचेज की तरह बिहेव करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इनको हम कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल मसल्स हैं ये, <coughs> एक्सक्यूज मी, ये लॉन्गिट्यूडनल मसल्स होती हैं, ठीक है। और इनका जब हम ओरिजिन ट्रेस करते हैं वापस तो हमें पता चलता है कि ये मेसोडर्मल पाउचेज से ही बनी है, मेसोडर्मल है इन ओरिजिन, ठीक है। तो मेसोडर्मल पाउचेज की तरह बिहेव करेंगे, इक्विवेलेंट है। लॉन्गिट्यूडनल मसल्स क्या है, मेसोडर्मल पाउचेज की तरह बिहेव कर रही है, इसलिए ये जो खाली जगह बच जाएगी इसको हम क्या कहेंगे, इसको नाम दे देंगे हम स्यूडोसीलोम, क्योंकि ये स्यूडोसिलोमेट्स हैं। सारी कंडीशंस पूरी हो गई, ठीक है। तो स्यूडोसीलोम है इसमें और आपको लॉन्गिट्यूडनल मसल जो है वो मेसोडर्मल पाउचेस की तरह बिहेव करेंगी, इक्विवेलेंट है। ये आपकी एपिडर्मिस एक्टोडर्म से बनी है, अंदर एंडोडर्म से वॉल ऑफ एलिमेंट्री कैनाल बनी है, तो हो गया स्यूडोसिलोमेट की सारी कंडीशंस इन्होंने फुलफिल कर ली हैं, ठीक है।
क्लियर है? अब देखो क्या है, मैंने कहा आपको aschelminthes में क्या था, tube with in tube plan है, है ना, एक अंदर एक पाइप है और बाहर एक बड़ी वाली पाइप है, ठीक है। तो बड़ी वाली ट्यूब के अंदर छोटी वाली ट्यूब है, इसलिए हम इनको बोलते हैं tube with in tube plan. और एक खास बात है tube with in tube plan की, इसमें होती है दो ओपनिंग्स, ठीक है। एक काम करेगी माउथ का, दूसरा काम करेगी एनस का। इसका मतलब क्या है, tube with in tube plan में कैसी होगी, डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट होगा। तो हम कहते हैं कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम सबसे पहले कहाँ देखने को मिला, सबसे पहले कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम कहाँ देखने को मिला हमें, aschelminthes में। Platyhelminthes तक हमें ब्लाइंड सैक देखने को मिल रहा था। ब्लाइंड सैक में क्या था, एक ही ओपनिंग थी, उसी से एक्सक्रीशन भी हो रहा, उसी से खाना अंदर भी आ रहा है, है ना। बट यहाँ पर दो ओपनिंग्स है, tube with in tube plan है, मैं लिख लेती हूँ यहाँ पर, tube with in tube plan है, दो ओपनिंग्स है, इस वजह से हम कहते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट है। तो कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम सबसे पहले aschelminthes में देखने को मिला, क्योंकि एग्जामिनर ऐसे भी क्वेश्चन घुमा लेता है, ठीक है। वहां पे डायरेक्ट नहीं पूछेगा कि आपको aschelminthes में कौन सी वाला प्लान देखने को मिल रहा है, body plan, tube with in tube, वो तो आप सीधा सीधा लिख लोगे। वो पूछ लेगा कि कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम सबसे पहले किस फाइलम में देखने को मिला, तो किस फाइलम में देखने को मिला, aschelminthes में, ठीक है। aschelminthes में सबसे पहला फाइलम में आपको, सॉरी, सबसे पहले कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम देखने को मिला। और इसकी एक और बहुत अच्छी बात है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो आपने याद रखनी है, मैं यहाँ लिख लेती हूँ उसको। ये डाइजेस्टिव सिस्टम तो कंप्लीट है ही, बट इसमें क्या हो गया, फेरिंग्स भी आ गया। तो आप लिखोगे वो फेरिंग्स कैसा है, मस्कुलर नेचर में है, ठीक है, मस्कुलर फेरिंग्स मिल गया। अब ये फेरिंग्स कहाँ होता है भाई, फेरिंग्स कहाँ होता है, एक सॉफ्ट पार्ट है ये आपका, जहां पर नोज वाली पाइप, माउथ वाली पाइप और थ्रोट मिलते हैं बीच में, उस जगह को हम फेरिंग्स बोलते हैं। और वही फेरिंग्स यहाँ पर मस्कुलर नेचर का फेरिंग्स आपको aschelminthes में देखने को मिलेगा सबसे पहले, ठीक है। क्लियर है, I hope clear है यहाँ तक, ठीक है। ये डायग्राम अच्छे से बना लेना, अगर आपने नहीं बनाया, मैं इसको इरेज कर रही हूँ, आपने वीडियो को रोक कर पीछे जाकर अच्छे से डायग्राम बनाना है। हैंड मेड डायग्राम्स और हैंड रिटन नोट्स सबसे ज़्यादा अच्छे होते हैं, ठीक है। लगाने को मैं यहाँ पर डायग्राम लगा सकती हूँ आपको, बट जो चीज़ मुझे लग रहा है कि मैं कवर कर सकती हूँ टाइमली, वो मैं हाथ से ही बनाती हूँ हमेशा, तभी समझ आता है अच्छे से, है ना। चलो अब एक्सक्रीशन की बात करते हैं, क्योंकि हमने क्या बात की थी Platyhelminthes में, हमने फ्लेम सेल्स की बात की थी, नेफ्रीडिया की बात की थी, प्रोटोनेफ्रीडिया बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना। वैसे ही aschelminthes में भी हमारे कुछ एक्सक्रीशन के लिए स्पेशल सेल्स होते हैं जिनको हम कहते हैं रेनेट सेल्स, ठीक है। तो आप यहाँ लिख सकते हो रेनेट सेल्स, वहाँ थे फ्लेम सेल्स, यहाँ पर है रेनेट सेल्स, ठीक है। और इसको हम एक्सक्रीटरी ट्यूब भी बोल देते हैं, एक्सक्रीटरी ट्यूब भी बोल देते हैं। इसका काम क्या है? एक्सक्रीशन करना ऑब्वियसली, है ना। तो हर एक फाइलम में जहाँ पे आपको मिल रहा है एक्सक्रीशन के लिए कुछ अलग से कोई ऑर्गन या कोई अलग से सेल मिल रहा है देखने को, तो आपने वो चीज़ पक्का याद रखनी है। रेनेट सेल्स यहाँ पे एक्सक्रीशन करेंगे, ठीक है। फिर मैंने आपको बिल्कुल जब हम बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन इसी में हम जब पढ़ रहे थे, मैंने कहा कि आपको यहाँ पे डायोशियस कंडीशन मिल रही है देखने को, यूनिसेक्सुअल यानी one sex on one organism, या तो मेल है एक टाइम पे ऑर्गेनिज्म या तो फीमेल है, वो चीज़ आपको देखने को मिलेगी, यानी सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म देखने को मिलेगी, है ना। और ये सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म पे बेस्ड याद है एग्जाम में आपको प्रैक्टिकल में आपको क्वेश्चंस आते थे, प्रैक्टिकल में आपको स्पेसिमेन दिखाए जाते थे और आपको पूछा जाता था कि इनमें से मेल कौन है फीमेल कौन है, और एस्केरिस का ही आपको स्पेसिमेन ज़रूर दिखाया जाता था, है ना। तो उसी में हम सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म पढ़ते हैं, तभी हमें सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म का मतलब ही ये है कि मेल और फीमेल को आप देखते ही पहचान लोगे, उनकी बॉडी बिल्कुल अलग होंगी, ठीक है। तो जो इस केस में होता है जनरली क्या होगा, जो फीमेल है उसकी बॉडी लंबी होगी, फीमेल लंबी होगी, ठीक है, और थोड़ी सी वाइड होगी, मोटी होगी, जबकि मेल जो होगा वो पतला होगा, छोटा होगा, ठीक है, शॉर्टर। और दूसरी चीज़ आपको देखने मिलेगी फीमेल्स में कि उनका जो पोस्टीरियर एंड है, पीछे वाला हिस्सा है, वो सीधा होगा। मैं बना ही देती हूँ, देखो ये आपकी फीमेल है, ठीक है, मैं यहाँ पर लिख लेती हूँ फीमेल, है ना, और यहाँ पर आपका मेल बना देते हैं हम, ठीक है। तो आपको दिख रहा है ये आपका मेल है और ये है फीमेल, ठीक है। अब इसमें एक चीज़ देखो, जो मैंने दूसरी बात कही, पोस्टीरियर एंड, ये है इसका फ्रंटल फ्रंटल एंड, ठीक है, जो वेंट्रल साइड है इसकी एंटीरियर एंड, आगे वाला हिस्सा ये है माउथ वाला पोर्शन, ये है इसका पोस्टीरियर एंड, पीछे वाला हिस्सा। तो इसका जो पोस्टीरियर एंड है वो आपको कहीं से भी मुड़ा हुआ लग रहा है, स्ट्रेट दिख रहा है, है ना, तो पोस्टीरियर एंड is straight, जबकि जो मेल्स हैं उसमें देखो पोस्टीरियर एंड कैसा है, कर्ल्ड है, है ना, तो पोस्टीरियर एंड is curved, ठीक है, पोस्टीरियर एंड is curved. तो ये यही है सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म, बाकी कुछ नहीं है, ठीक है। इसी को हम कहते हैं सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म।
अब बताओ, आप देखते ही बता सकते हो कौन सा मेल है कौन सा फीमेल है, है ना, देखते ही बता सकते हैं कौन सा मेल है कौन सा फीमेल है, ठीक है। <clears throat> नज़र आ रहा है इसका कर्व्ड एंड, मैं थोड़ा सा नीचे करती हूँ। चलिए, हमेशा डायग्राम बनाने हैं आपने, ठीक है। चलिए, तो आगे इसके थोड़े से एग्जाम्पल्स वगैरह वो रह जाते हैं, वो हम नेक्स्ट क्लास में ज़रूर डिस्कस करेंगे, अच्छे से डिस्कस करेंगे। आई होप आपको सब कुछ समझ आया हो, आपने नोट्स अच्छे से बनाए हो। Thank you so much for watching and stay tuned for more such videos. I will see you in the next class.